दिल्ली के रंजीत नगर में छह साल की बच्ची के साथ रेप का मामला सामने आया है। बच्ची के प्राइवेट अंगों के साथ भी दरिंदगी हुई है और उन्हें चोट पहुंचाया गया है। बच्ची को दिल्ली के राम मनोहर लोहिया अस्पताल में एडमिट कराया गया है, जहां उसका इलाज किया जा रहा है। बच्ची के पिता मजदूर बताए जा रहे हैं। मिली जानकारी के मुताबिक बच्ची शुक्रवार को सुबह करीब 9 बजे अपने पड़ोस में लंगर खाने गई थी, लेकिन काफी समय बाद जब वह वापस लौटी तो उसके प्राइवेट अंगों से खून निकल रहा था। इसके बाद उसे अस्पताल ले जाया गया, जहां रेप की पुष्टि हुई। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है, लेकिन इस घिनौने अपराध को अंजाम देने वाले शख्स की पहचान अभी तक नहीं हो पाई है। हालांकि इस घटना का एक सीसीटीवी फुटेज बरामद हुआ है, जिसमें बच्ची एक संदिग्ध व्यक्ति के साथ दिख रही है। इस मामले में दिल्ली महिला आयोग ने कड़ी कार्रवाई की मांग करते हुए दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी किया है। दिल्ली महिला आयोग की टीम ने पीड़िता से मुलाकात भी की है। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने इस घटना पर दुख जताया है। उन्होंने कहा कि मैं इस घटना से बेहद दुखी हूँ। छोटी बच्चियों के साथ बलात्कार के मामले बार-बार सामने आ रहे हैं और ये शर्म और चिंता की बात है। उन्होंने कहा कि हमारी व्यवस्था की विफलता है कि हम छोटी बच्चियों के साथ बलात्कार के मामलों को रोकने में असमर्थ हैं। पहले भी ये मुद्दे उठे, लेकिन ये मामले खत्म नहीं हो रहे हैं। मालीवाल ने कहा कि वह और उनकी टीम पीड़िता और उनके परिवार के साथ खड़े रहेंगे। इस मामले में वह हर तरह की मदद के लिए तैयार है। मालीवाल ने अपराधियों को फौरन गिरफ्तार किए जाने और उन्हें जल्द से जल्द फांसी दिए जाने की मांग की है।